स्वागत है आप सबका Live Law की इस खास पेशकश Courts Today Hindi में, जहां हम आपको हिंदुस्तान के सभी कोर्ट से आने वाली आज की ताजा अपडेट्स देंगे। आपको डिस्क्रिप्शन में इन सब खबरों के लिंक मिल जाएंगे, तो जरूर जाइए Live Law Hindi पे और पढ़िए इन सब खबरों के बारे में गहराई से। इस वीडियो में हम आपको संक्षेप में सारी अपडेट्स देने की कोशिश करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। Supreme Court ने मंगलवार 4 जून को शराब नीति मामले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग और भ्रष्टाचार के मामले में पूर्व उप मुख्यमंत्री Manish Sisodia की जमानत याचिका का निपटारा कर दिया। ऐसा तब हुआ जब सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने अदालत को सूचित किया कि अंतिम आरोप पत्र या चार्जशीट 3 सप्ताह में दायर किया जाएगा। हालांकि कोर्ट ने आरोप पत्र दाखिल करने के लिए 3 जुलाई 2024 तक का समय दिया। साथ ही कोर्ट ने इस आरोप पत्र के दाखिल होने के बाद याचिका कोर्ट के समक्ष लाने की छूट भी दी। जस्टिस अरविंद कुमार और जस्टिस संदीप मेहता की वेकेशन बेंच दिल्ली उच्च न्यायालय के 21 मई के आदेश के खिलाफ एक विशेष अनुमति याचिका पर सुनवाई कर रही थी, जिसमें सिसोदिया द्वारा दायर दूसरी जमानत याचिका को खारिज कर दिया गया था। केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी सीबीआई और प्रवर्तन निदेशालय यानी ईडी दोनों ने आम आदमी पार्टी नेता के खिलाफ मामले दर्ज किए थे। वरिष्ठ अधिवक्ता अभिषेक मनु सिंघवी ने शुरुआत में कहा कि सिसोदिया पिछले 15 महीने से हिरासत में है। शीर्ष अदालत ने पिछले साल उनकी जमानत याचिका खारिज करते हुए कहा था कि अगर मुकदमा धीमी गति से आगे बढ़ता है तो वे ट्रायल कोर्ट के समक्ष नई जमानत याचिका दायर कर सकते हैं। मनी लॉन्ड्रिंग मामले में उन्हें जमानत देने से इनकार करते हुए ट्रायल कोर्ट ने सिसोदिया की ये दलील खारिज कर दी थी कि मामले की कार्यवाही में देरी हुई है। ये भी देखा गया कि तथाकथित देरी स्पष्ट रूप से आम आदमी पार्टी के नेता के कारण ही हुई थी। दिल्ली high court ने मंगलवार को कथित उत्पाद शुल्क नीति घोटाला मामले से जुड़े भ्रष्टाचार के मामले में व्यवसायी और ब्रिंडको सेल्स प्राइवेट लिमिटेड के निदेशक अमनदीप सिंह ढाल को जमानत देने से इनकार कर दिया। न्यायमूर्ति स्वर्ण कांता शर्मा ने केंद्रीय जांच ब्यूरो द्वारा दर्ज मामले में नियमित जमानत की मांग करने वाली ढाल की याचिका खारिज कर दी। न्यायमूर्ति शर्मा ने पाया कि ढाल की भूमिका कैसे वो शुरू से ही साजिश का हिस्सा था और विभिन्न गवाहों और अनुमोदक दिनेश अरोड़ा के बयानों के माध्यम से 4.97 करोड़ रुपए के अतिरिक्त क्रेडिट नोटों के भुगतान में उसकी भूमिका स्पष्ट रूप से सामने आई। इसमें पाया गया कि ढाल द्वारा गवाहों को प्रभावित करने और सबूतों के साथ छेड़छाड़ करने की पूरी तरह से आशंका थी। जम्मू कश्मीर और लद्दाख उच्च न्यायालय ने फैसला सुनाया है कि आपराधिक आरोपों का सामना करने वाला कोई सरकारी कर्मचारी कार्यवाही लंबित होने तक पदोन्नति का दावा नहीं कर सकता है। न्यायमूर्ति विनोद चैटर्जी कौल ने कहा कि पदोन्नति या प्रमोशन के लिए एक कर्मचारी के पास स्वच्छ और कौशल प्रशासन सुनिश्चित करने के लिए कम से कम बेदाग रिकॉर्ड तो होना ही चाहिए।
अदालत ने आगे कहा कि कदाचार का दोषी पाए गए कर्मचारी को अन्य कर्मचारियों के बराबर नहीं रखा जा सकता है और उसके मामले से अलग तरह से व्यवहार किया जाना चाहिए। इसीलिए जब प्रमोशन के मामले में उनके साथ अलग व्यवहार किया जाता है तो कोई भेदभाव नहीं होता है, ये रेखांकित किया गया। अदालत ने केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल या सीआरपीएफ में चौवन वर्षीय सहायक उप निरीक्षक नाबा कुमार गिरी की याचिका को संबोधित करते हुए ये टिप्पणियां की, जिन्होंने अपनी पदोन्नति और वित्तीय लाभों से इनकार करने को चुनौती दी थी, जो उसके खिलाफ चल रही आपराधिक कार्यवाही के कारण रोक दिए गए थे। झारखंड उच्च न्यायालय ने फैसला सुनाया है कि पेंशन लाभ कर्मचारियों का संवैधानिक और मौलिक अधिकार है, न कि अधिकारियों का विवेकाधीन अधिकार। न्यायालय ने उस कर्मचारी के सेवानिवृत्ति लाभों को रोकने पर हैरानी व्यक्त की जिसकी बर्खास्तगी आदेश को अपीलीय प्राधिकारी ने विभाग से किसी अपील या संशोधन के बिना रद्द कर दिया था। इस मामले में एक सेवानिवृत्त सहायक शिक्षक शामिल था जिसने पेंशन, ग्रेच्युटी, जीपीएफ, जीआईएस, अवकाश नकदीकरण और वेतन घटाकर निर्वाह भत्ता सहित अपने पूर्ण पेंशन लाभों के भुगतान के लिए निर्देश मांगा था। याचिकाकर्ता को एक मेमो के माध्यम से सेवा से बर्खास्त कर दिया गया था। बाद में अपीलीय प्राधिकारी ने फैसले को पलट दिया। इसके बावजूद याचिकाकर्ता को न्यायिक हस्तक्षेप की मांग करनी पड़ी क्योंकि उसकी सेवानिवृत्ति से जुड़े लाभ नहीं दिए गए थे। कर्नाटक उच्च न्यायालय ने मंगलवार को उस जनहित याचिका को खारिज कर दिया जिसमें राज्य सरकार को दिवंगत कन्नड़ फिल्म अभिनेता डॉक्टर विष्णुवर्धन के स्मारक के निर्माण के लिए 10 गुंठा जमीन देने का निर्देश देने की मांग की गई थी, जहां 2009 में उनका अंतिम संस्कार किया गया था। मुख्य न्यायाधीश एन वी अंजारिया और न्यायमूर्ति के वी आनंद ने कहा, किसी फिल्म स्टार के स्मारक का निर्माण जनहित याचिका का विषय नहीं बन सकता। ये कल्पना करना मुश्किल है कि याचिकाकर्ता द्वारा उक्त उद्देश्य के लिए भूमि देने का आग्रह करने से कौन सा सार्वजनिक हित हासिल होगा। याचिकाकर्ताओं ने अधिकारियों को उनके प्रतिनिधित्व और भूमि अनुदान पर विचार करने का निर्देश देने की मांग की थी। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय ने हाल ही में माना है कि जब पति विवाह के दौरान अपनी पति के साथ अप्राकृतिक यौन संबंध बनाता है तो सहमति महत्वहीन हो जाती है और ये भारतीय दंड संहिता की धारा 375 के अनुसार बलात्कार के दायरे में नहीं आ सकता है। अदालत ने आगे कहा, चूंकि आईपीसी की धारा 375 के तहत बलात्कार नहीं होगा, इसीलिए आईपीसी की धारा 377 के तहत अपराध भी नहीं होगा। न्यायमूर्ति प्रेम नारायण सिंह की एकल न्यायाधीश पीठ ने कहा कि कथित आपराधिक अप्राकृतिक कार्य जिसके बारे में मामला था, धारा 375 के में परिभाषित बलात्कार के दायरे में आता है। इंदौर की पीठ ने स्पष्ट किया कि जब पति और पत्नी विवाह के दौरान सहमति के अभाव में भी एक साथ रहते हैं तो उन्हें आईपीसी की धारा 375 के दायरे में नहीं लाया जा सकता है।
ज्यादा जानकारी के लिए सब्सक्राइब करिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट करिए हमारी वेबसाइट www.livelaw.in, जहां आप इन सारी ही खबरों के बारे में अच्छे से जान सकते हैं। Live Law Hindi पे आपको हिंदी में सारी ताज़ा अपडेट्स भी मिल जाएंगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करिए और कमेंट करिए अपने व्यूज। हमें यूट्यूब पर सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज्वाइन करिए एज अ मेंबर और सिर्फ नवासी रुपए प्रति माह में आप हमें सपोर्ट करके legal जर्नलिज्म को प्रमोट कर सकते हैं। धन्यवाद।